Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, खुशी की बात यह है कि MBBS की seat सभी लगातार इंक्रीज हो रही हैं और ये कहीं ना कहीं कट ऑफ को जरूर इफेक्ट करेंगी और seat चाहे किसी भी स्टेट में इंक्रीज हो, all india quota में 15% सीट्स आने से सभी स्टेट के कैंडिडेट को फायदा होता है। मैंने 21 सितंबर को वीडियो बनाकर बताया था कि 643 कॉलेजेस में टोटल MBBS की सीटें 97,093 हो चुकी हैं, मगर अभी उसके बाद 300 government MBBS seat और इंक्रीज हो चुकी हैं और अभी तक 645 कॉलेजेस में 97,293 सीट्स हो चुकी हैं। इसमें 100 सीट्स का और इजाफा हो गया है जो एनएमसी की वेबसाइट पर अभी अपडेट नहीं हुआ है। तो टोटल 646 medical कॉलेजेस में 97,393 सीट्स अभी तक हो चुकी हैं। अभी इसमें देखें हम कि कौन से स्टेट में कितनी सीटें इंक्रीज हुई थी, तो ये मैंने आपको पहले 21 सितंबर के वीडियो में बता दिया था। और इसमें जो 3 कॉलेजेस हैं जो अभी तक ऐड नहीं हुई थी वो केरला की जेएमसी इदुक्की है और इसमें वेस्ट बंगाल की शरत चंद्रा उपाध्याय है। इसके बाद में महाराष्ट्र की एक कॉलेज जो अभी तक अपडेट नहीं हुई है उस्मानाबाद, ये कॉलेज अभी अपडेट नहीं हुई है, तो मैंने यहाँ इसको ऐड कर लिया है, परमिशन मिल चुकी है इस कॉलेज को। तो टोटल अभी जो इंक्रीज हुई है न्यू कॉलेजेस में वो 34 कॉलेजेस में 3950 सीट्स इंक्रीज हो चुकी हैं, जिसमें government की 31 कॉलेजेस हैं और इसमें जो सीटें हैं MBBS की government की 3400 सीट्स हैं इसमें। अब इसमें टोटल हम एक बार देखें आज तक की, तो इसमें अलग-अलग government की 30 सीट्स अभी इंक्रीज हुई है न्यू कॉलेजेस में, तो टोटल 3400 सीट्स हैं। पुरानी कॉलेज 8 कॉलेजेस में 216 सीट्स इंक्रीज हुई हैं, तो government की टोटल अभी तक 38 कॉलेजेस में 3616 सीट्स इंक्रीज हो चुकी हैं। private की बात करें तो इसमें 4 medical कॉलेजेस में जो न्यू medical कॉलेजेस हैं 550 सीट्स इंक्रीज हुई हैं और पुराने वाले में जिसमें किसी की परमिशन नहीं मिली थी, कोई नई seat ऐड हुई हैं। तो इसमें टोटल टेन कॉलेजेस में 1250 सीट्स इंक्रीज हुई हैं। तो टोटल private 14 कॉलेजेस में 1800 इस बार seat इंक्रीज हुई है। तो टोटल अगर हम देखते हैं तो 52 कॉलेजेस में 5416 seat अभी तक इंक्रीज हो चुकी हैं। मैंने आपको पहले भी बताया कि सीट्स और भी इंक्रीज होंगी, यानी second round counseling के स्टार्ट होने से पहले तक ये सीटें इंक्रीज होके seat Matrix में जुड़ती रहती हैं। एग्जाम्पल के तौर पर अभी पीजी की Counseling भी चल रही है तो इसमें first round ऑन गोइंग है, फिर भी उसमें सीट्स अभी भी इंक्रीज हो रही, तो MBBS में भी सीट्स इंक्रीज होंगी, जिससे इसका असर ऑल इंडिया की कट ऑफ पर जरूर पड़ेगा। तो ये जानकारी थी seat इंक्रीज के बारे में। अगर आप Counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें मैंने वो पूरी जानकारी दे रखी है जिसकी आपको जरूरत है। इसमें seat Matrix 2022 में कैसे आपको चॉइस फिल करना है, सर्विस बॉन्ड के बारे में जानकारी, डॉक्यूमेंट्स के बारे में जानकारी, ये दोनों all india quota state के लिए अवेलेबल हैं, ayush और Veterinary के लिए भी अवेलेबल हैं। इसमें आप MBBS course, BDS, central pool सभी के लिए बुक अवेलेबल है, हेल्प ले सकते हैं इसमें। तो जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।